आपका स्वागत है आज हम करने वाले बच्चों का फेवरेट मसालेदार वेज चाउमीन यह बहुत आसान इसे घर पे बन जाता है और देशा रेस्टोरेंट में या फिर पाजार में मेलता है ना उसी तरह से रेडी भी हो जाता है चलो फिर देखते केसे बनाना है तो यहां पे मैंने कैबिच ली है कैबिच को मैंने बारिक बारिक पिसेस में काट लिया है उसके साथ लेया गाजर, शिमला मिच, ओनियन, क्रेंच चिली, धनिया, जिंजर और कार्लिक को भी मैंने बारिक बारिक पिसेस में काट लिया है तर में मैंने पानी गरम होने के लिए रद द किया था और one tablespoon oil डाला था पानी हमारा गरम हो कर यह को हैं उसमें डाल रही हूं नूडल से यहापके मैंने एक पने फूरा नूडल से लिया था और उसे में तोड के डाल रही हूं आप बिना तोड़के भी यूज कर सकते हो लेकिन आप तोड़के यूज करेंगे ना तो यह खाने में जरां आसन हो जाता है और बच्चे भी इसे खा सकते हैं आसने से तो अब हम इसे उबाल लेंगे एक पास्ते साथ मिनिट के लिए हमारी नूडल अच्छे दाल के रखा था और उसके उपर में थोड़ सा थंडा फाने डाला था आए लिए थी कड़ाय में मैंने ओईल गरम होने के लिए रख दया था उसमें हम डालने वाले हैं जिंजर गार्लिक और ग्रेंचिलीज इसे हम फ्राइ कर लेंगे अब इसमें डालने वाली हैं ओनियन उसके साथ डालने वाली हूग काज है शिमला मेच और इसे हम सौटे कर लेंगे इस सबजों को हम ज्यादा पकाने नहीं वाले हैं थोड़ा सा ही हम इसे सौटे करेंगे यानकी सौट करेंगे अब इसमें मैं डाल रही हूँ हमारी कैबेज जिसे हमने काटके रखा था और इसे भी हम सबजों के साथ सौटे कर लेंगे सबजिया हमारी अच्छे तरह से सौटे हो गई है इसमें डाल रही हूँ धनिया इसमें थोड़ी से एड़ कर रही हूँ हल्दी क्योंकि हम इसे मसाले दार बनाने वाले हैं थोड़ा सा धना जीरा पाउडर गरम मसाला और लाल मिर्च पाउडर फ्राइ कर लेंगे मसाले हमारे फ्राइ हो चुके है इसमें डालने वाली हूँ चिली सौस उन टेबल स्पोन सोया सौस टोमाटो सौस टेबल स्पोन और विनेगार अप टेबल स्पोन और इसे भी हम mix कर लेंगे थोड़ा सा salted किया है इसमें हम add करने वाले ही हमारे noodles और उसे सबजे के साथ हम अच्छी तरसे fry कर लेंगे और इसे हम तो मिनट के लिए fry कर लेंगे नूडल्स हमारे रेडी हो चुके हैं आहों इसके फ्लेटिंग कर लेंगे यहां पे हमारे मसाले दार चौव मिन्स खाने के लिए रेडी हो चुके हैं आपे रेसेबी घर पे चलूर राय कीजे और आपके आनवोबेरे साथ शेयर कीजे नूमिज कीछेन देखने के लिए धन्यवाद अच्छा लगा तो लाइक को शेयर जरूर कीजे और मेरे चानल को सस्क्राइब करना ना भूले थैंक वर वाचिंग नूमिज कीछान